नमस्कार दोस्तों, आप सभी का इस YouTube channel पर स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं आरोप पत्र, chargesheet और चालान जो अभियुक्त के खिलाफ आता है, मुलजिम के खिलाफ आता है, उसके संबंध में आखिर ये होता क्या है, किसके खिलाफ आता है, कब आता है, क्या परिस्थितियां हैं। आज इन सारे विषयों पर जो भी chargesheet से संबंधित बिंदु है उन पर हम चर्चा करने वाले हैं। देखिए, यदि आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके साथ साथ आप मेरे जो व्लॉग चैनल हैं adv.mukeshbagdiya vlogs channel को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं आरोप पत्र, चालान या फिर chargesheet, तीनों एक ही नाम है, ये अलग अलग नहीं है, एक चीज़ जान लें आप। अब देखिए, जैसे कोई अपराध हुआ, अब अपराध होता है किसी व्यक्ति के साथ किसी प्रकार की कोई घटना को अंजाम देना जो आपराधिक गतिविधि हो। जैसे किसी व्यक्ति को उसकी सहमति के बिना कोई व्यक्ति उफती कारित करता है, चोट कारित करता है, तो ऐसी दशा में उस व्यक्ति ने अपराध किया है। और अपराध हमेशा समाज के बीच, जो देश है उसके विरुद्ध होता है, समाज विशेष के विरुद्ध होता है, एक व्यक्ति विशेष के विरुद्ध नहीं होता। तो अब जैसे ही मान लो एक व्यक्ति ने किया, जो ए नाम का एक व्यक्ति है उसने बी जो नाम का व्यक्ति है उसके साथ किसी प्रकार की कोई मारपीट करी, उसे उफती कारित करी, तो ऐसी दशा में ए ने अपराध कारित किया। अब ए के खिलाफ पुलिस में अगर बी एफ आई आर दर्ज करवा देता है, अब सबसे एक महत्वपूर्ण बात आप जानेंगे, अगर जो बी है, क्योंकि बी यहाँ पर पीड़ित व्यक्ति है, आहत व्यक्ति है, और वह सक्षम प्राधिकारी के समक्ष उस मामले को लेकर जाएगा, अपराध तो हुआ है लेकिन वह सक्षम प्राधिकारी के समक्ष जाएगा तभी तो कार्रवाई होगी, यानी पुलिस ऑफिसर्स या फिर कोर्ट के समक्ष जाएगा तो ही कार्रवाई होगी, अदरवाइज कार्रवाई नहीं होगी। या फिर कोर्ट उस मामले में संज्ञान ले लेता है या किसी भी अन्य व्यक्ति द्वारा भी कोई एफआईआर दर्ज करवा दी जाती है और पीड़ित उसकी पुष्टि कर देता है तो ही एफआईआर दर्ज होती है। इस बात को आप जान लें। अब जैसे ही किसी व्यक्ति के खिलाफ जो बी हैं, बी के खिलाफ यहाँ घटना कारित हुई, घटना कारित होने के बाद उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज हो जाती है, तो एफआईआर के बाद में पुलिस उसमें इन्वेस्टिगेशन करती है और पुलिस ने पूरे मामलों की परिस्थिति देखी, सारी चीज़ें देखने के बाद पुलिस ने पाया कि हाँ ये मामला सही है। तो फिर ऐसी दशा में उस व्यक्ति के खिलाफ जिसने अपराध किया है, अब एक व्यक्ति भी हो सकता है अपराध करने वाले, दस व्यक्ति भी हो सकते हैं, सौ व्यक्ति भी हो सकते हैं, सामूहिक रूप से भी अपराध किए जा सकते हैं, तो कितने भी व्यक्ति हो सकते हैं, उन सब के खिलाफ जो जो दोषी पुलिस मानती है जिन लोगों को इन्वेस्टिगेशन में, उन लोगों के खिलाफ कोर्ट में chargesheet फाइल करती है। अब जब पुलिस chargesheet फाइल करती है तब कुछ लोगों को अरेस्ट भी करती है, कुछ लोगों के कुछ लोगों को बिना अरेस्ट किए भी उन्हें सूचना दे देती है कि हाँ आपके खिलाफ इतनी तारीख को chargesheet फाइल होगी, आप कोर्ट में हाजिर हो जाइए, अपनी बेल करवा लीजिए।
ऐसी अलग अलग परिस्थितियाँ मौजूद होती है। कई बार ये होता है कि जैसे ही कोई मामले की गंभीरता ज़्यादा होती है, कॉग्निजेबल ऑफेंस है, गंभीरता है मामले की, और पुलिस ने किसी व्यक्ति को अरेस्ट कर लिया है और अरेस्ट करने के बाद में कोर्ट में बेल आउट हो जाता है व्यक्ति, बेल हो जाती है उस व्यक्ति की और रिमांड पेपर उसका चलता रहता है, तो फिर उसके बाद में chargesheet फाइल करी जाती है। तो chargesheet ज़रूरी नहीं है जब व्यक्ति को अरेस्ट करते हैं उसी समय chargesheet फाइल कर दी जाती है, ऐसा कुछ नहीं है। chargesheet मतलब आरोप पत्र कि हाँ आपने ये ये आरोप है आपके ऊपर, ये ये आरोप लगाए जाते हैं, आपने ऐसा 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 अपराध किया है, एक तरीके से chargesheet ये है। जैसे ए नाम का व्यक्ति है, उसने कोई भी चीज़ है, जैसे मेरा मोबाइल है, उसने मेरा मोबाइल तोड़ दिया तो रजिस्ट्री कारित करी है, मिसशीप करी है। अब रजिस्ट्री के लिए प्लस उसने मेरे साथ मारपीट करी, तो ये दो अपराध हो गए। अब इन दोनों अपराधों के संबंध में कोर्ट में उसके खिलाफ chargesheet आ जाएगी, आरोप पत्र दाखिल कर दिया जाएगा, कहे तो चालान पेश हो जाएगा। क्या कि साहब आपने ऐसा ऐसा मोबाइल था जो मुकेश जी का, उन उनके मोबाइल को आपने तोड़ा और उनके साथ मारपीट करी है, आपके ऊपर ये आरोप है, तो यही आरोप पत्र है, यही chargesheet है जो कोर्ट में चली जाती है उसके बाद में, और फिर कोर्ट में जाने के बाद उससे प्रसंज्ञान होता है, फिर आगे की ट्रायल शुरू हो जाती है। तो आरोप पत्र एक आधार है कोर्ट में, जिसके आधार पर, जैसे कहते हैं ना कि जो एक मकान बन रहा है तो मकान बनने से पहले उसकी नींव अच्छी से मजबूती देनी पड़ती है नींव को, उसी तरीके से जब कोर्ट में मामला जाता है तो उसकी नींव chargesheet है, आरोप पत्र है, चालान है, जिसके माध्यम से कोर्ट उस व्यक्ति की ट्रायल करता है कि हाँ इस व्यक्ति ने ये ऑफेंस किया है, अब उस व्यक्ति को सज़ा देनी है नहीं देनी है, या वास्तव में उस व्यक्ति ने किया है कि नहीं किया है, इन चीज़ों की तहकीकात करना कोर्ट का काम है। कोर्ट इन्वेस्टिगेशन नहीं करता, कोर्ट इंक्वायरी करता है, जांच करता है, लेकिन पुलिस इन्वेस्टिगेशन करती है, इस बात को भी इसके साथ साथ जान ले। तो फिर जो कोर्ट है उस मामले में इंक्वायरी करता है, जांच करता है, सारी प्रक्रिया जो क्रिमिनल मामलों में अपनाई जाती है वो फिर अपनाई जाती है। तो अगर संक्षिप्त रूप से कहूँ तो chargesheet, आरोप पत्र, चालान जब किसी व्यक्ति के खिलाफ फाइल होता है तो वह यह कह रहा है, या उसका मतलब ये है कि हाँ इस व्यक्ति ने ये ऑफेंस किया है, ये अपराध किया है और इस व्यक्ति की अब ट्रायल चलेगी कोर्ट में। तो मेरे ख्याल से आज के वीडियो के माध्यम से आप बेहतरीन तरीके से ये समझ गए होंगे कि aaroppatrakyahai, chargesheet क्या है और जो चालान है वो क्या है। कई बार जैसे छोटे-मोटे भी कई मामले होते हैं, जैसे एम वी एक्ट में किसी की गाड़ी को जब्त कर लिया गया तब भी चालान आता है, साधारण भाषा में ही कहा जाता है। तो वो चीज़ें भी आप साथ-साथ ध्यान रखना। अब chargesheet कब फाइल होती है, कितने दिन में पुलिस फाइल करी जाती है, आज इस विषय पर हम चर्चा नहीं करेंगे, क्योंकि जब हम किसी टॉपिक पे बात करते हैं तो एक बार उसे ही समझाने का प्रयास करते हैं। इस पर अलग से वीडियो लेकर आ जाएंगे और साधारण से साधारण शब्दों में हम समझाने का प्रयास करते हैं। अगर आपको नहीं समझ में आता तो एक बार कमेंट कीजिए, दोबारा से अगर उचित लगता है तो उस विषय पे वीडियो बनाने का प्रयास भी किया जाएगा। और कोई भी आपके मन में भी कोई डाउट है, कोई विषय आप भी चाहते हैं कि इस विषय पे वीडियो बने, तो वो भी मुझे कमेंट करके बताइए।